सभी विचारों की उत्पत्ति का स्थान है हमारा मस्तिष्क। मानव मस्तिष्क में अब भी कई ऐसे रहस्य छिपे हुए हैं जिन्हें आज भी हम नहीं जान पाए हैं, लेकिन जिन शक्तियों के बारे में हमें जानकारी है उनमें संकल्प शक्ति बहुत ही महत्वपूर्ण है। असीमित क्षमताओं का भंडार है हमारा मस्तिष्क। आइए कुछ बातें करते हैं। मानव मस्तिष्क अनेक विलक्षणताओं का केंद्र है। अभी तक मस्तिष्क के एक बटा दस हिस्से की जानकारी ही मिल पाई है। नौ बटा दस भाग अभी तक शरीर शास्त्रियों और वैज्ञानिकों के लिए चुनौती के बना हुआ है। मनुष्य के इस नौ बटा दस भाग में असीमित क्षमताएं भरी पड़ी हैं। मस्तिष्क में अनगिनत चुंबकीय केंद्र हैं जो विविध विविध रिसीवरों और ट्रांसफार्मरों का कार्य संपादित करती हैं। मानव मस्तिष्क में कई रहस्यात्मक शक्तियां हैं जिसकी कम ही जानकारी हमें है। इन शक्तियों को प्राण शक्ति, आत्मबल शक्ति, संकल्प शक्ति कहा जाता है। मनोवैज्ञानिक के पूरे खजाने में दो चीज़ भरी हुई हैं, पहला सूत्र और दूसरा तकनीक। सूत्रों में स्थिति का विवेचन होने के साथ साथ तकनीकों का भी संकेत है। तकनीकों द्वारा स्थिति को ठीक करने के प्रयास किए जाते हैं। संकल्प शक्ति मस्तिष्क के महत्वपूर्ण स्थान रखता है, जिसकी गति अत्यंत तीव्र और प्रभाव अति गहन होते हैं। अत्यंत शक्तिशाली होने के कारण अनेक परिणाम भी शीघ्र प्राप्त हो जाते हैं। मन को तीन भागों या परतों में बांटा गया है: भावना, विचार और व्यवहार। मानवीय व्यक्तित्व के भी तीन पक्ष हैं। उनके अनुसार मन को भी तीन परतों में विभक्त किया जा सकता है: भौतिक जानकारी संग्रह करने वाला चेतन मस्तिष्क और नर्व सिस्टम को प्रभावित करने वाला अचेतन मस्तिष्क। ये दोनों अभी अभी विज्ञान की परिधि में आए हैं, पर अब अतीन्द्रिय मस्तिष्क, सुपर कॉन्शियस माइंड का अस्तित्व भी स्वीकारा जाता है। शरीर, मन और आत्मा के एकीकरण पर आधारित हुआ तकनीक लगभग 2000 वर्ष पुराना है। इसके परामनोवैज्ञानिक रहस्यवादी स्कूल हैं। इस गूढ़ और गुप्त तकनीक के प्रयोग से प्रयोग से एक साधारण मनुष्य अपनी संकल्प शक्ति द्वारा अपनी अंतर आत्मा में प्रसुप्त पड़ी क्षमताओं को जगाकर और विशाल प्रवृत्ति में उपस्थित शक्तिशाली चेतना तत्वों को खींचकर अपने में धारण कर सकता है।
अपने आत्मबल को इतना जागृत कर सकता है कि वह अपनी व्यक्तिगत और सामाजिक परिस्थितियों में मन चाहा परिवर्तन ला सकता है। हमारा अचेतन मन सभी समस्त अनुभवों और भावनाओं का केंद्र है। हमारा मन भानुमति का पिटारा है। इसमें अद्भुत और आश्चर्यजनक क्षमताएं भरी पड़ी हैं। इन क्षमताओं को अगर जीवंत जागृत कर लिया जाए तो मनुष्य दीनहीन स्थिति में न रहकर अत्यंत क्षमताओं को अर्जित कर सकता है।